Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 27 अक्टूबर 2021 के लिए इंग्लिश की वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 98, क्लास 5 के लिए वर्कशीट है, टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड में से ली गई है, unit number 4 crying, page number 58 और 59 पे है। स्टूडेंट यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Good morning students, hope you are staying safe at home. तो आशा करते हैं कि आप सभी घर पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। Children, you must have enjoyed reciting the poem crying from the text book Marigold. तो आपने जो पोएम है crying उसको आ, बोला होगा, अपने शब्दों में गाया होगा और उस, आपको मज़ा आया होगा। Now look at the following pictures and read aloud the words given below. अब इन पिक्चर्स को देखो और इनके नीचे जो वर्ड्स दिए गए हैं इनको ज़ोर ज़ोर से बोलो। तो ये क्या है? थ्रो, ये जंप, ये सिंग, ये है हाइड और ये है क्राई। अब इनमें देखो, as you can see some actions are taking place in those pictures and the words. In pictures में जो है uh, कुछ काम हो रहा है, जैसे थ्रो, थ्रो मतलब वो फेंक रहा है तो वो कुछ कर रहा है, ठीक है। Words given above are called action words और डूइंग वर्ड्स। तो जो वर्ड्स जो कुछ काम को बता रहे हैं कि वो कुछ काम किया है, तो इन वर्ड्स को बोलते हैं हम एक्शन वर्ड्स या doing words. For example throw, sleep, talk, run, eat, drink, swim, laugh etcetera. तो ये सारे जो होते हैं हमारे पास ये एक्शन वर्ड्स या डूइंग वर्ड्स होते हैं। अब look at the following sentences and underline the action और डूइंग वर्ड्स। हमें ये सेंटेंसेस दिए हुए हैं तो हमें इनको देखना है और जो एक्शन और डूइंग वर्ड्स हैं उनको हमें अंडरलाइन करना है। One has been done for you और एक करके दिखाया गया है। तो जैसे इसमें क्या है देखो, Meena is going to the market. तो देखो क्या काम कौन सा कर रही है, कौन सा वर्ड जो है वो कुछ करने के लिए का काम, कुछ काम करने की चीज़ को बता रहा है, तो वो है गोइंग, क्योंकि वो जा रही है, तो वो कहीं जा रही है ना तो कुछ कर रही है, तो गोइंग क्या हो जाएगा एक्शन वर्ड, तो इसको अंडरलाइन करेंगे। Mother is cooking in the kitchen, तो कुक कर रही है तो वो कुछ काम कर रही है, तो कुकिंग क्या हो जाएगा action word. Varun is reading a book, तो रीडिंग मतलब पढ़ रहा है, तो वो कुछ कर रहा है ना, तो रीडिंग क्या हो जाएगा action word. Mini is playing with a ball, तो प्लेइंग मतलब खेल रही है, तो वो भी कुछ काम ही कर रही है, तो इसलिए प्लेइंग यहाँ पर क्या हो जाएगा action word. Rekha is jumping, Rekha क्या कर रही है, कूद रही है, तो क्या काम कर रही है वो कूदने का, तो जंपिंग यहाँ पर क्या हो जाएगा एक्शन वर्ड। तो इनको आप अंडरलाइन कर लेंगे। अब देखते हैं talk time. Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. ये हमें एक पिक्चर दी हुई है। What do you think the people in the picture are talking about? तो आपको क्या लग रहा है कि ये जो पिक्चर में जो भी पीपल हैं वो आपस में क्या बातें कर रहे हैं। Imagine and create their dialogues. तो आपको इमेजिन करके इनके डायलॉग्स को खुद से क्रिएट करना है। Say them out loud and write them in your notebook. उनको आपको ज़ोर ज़ोर से बोलना है और अपनी नोटबुक में लिखना है। You may take the help of your elders too. और आप इसके लिए अपने एल्डर्स की भी हेल्प ले सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए ये जो लड़का है, ये इसने बाइक, ये बाइसिकल चलाना सीखी है, तो अब ये अपने चलाकर अपने पापा और मम्मी को दिखा रहा है, see dad I can ride the bicycle, कि मैं साइकिल चला सकता हूँ। तो वो एकदम से बहुत तेज़ चला रहा है, तो उसके पापा क्या बोल रहे हैं कि स्लो डाउन सन, कि धीरे चलाओ बेटा। और मम्मी क्या बोल रही है अंदर से कि बी केयरफुल सन, कि ध्यान से चलाओ, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये जो डायलॉग्स हैं इनको आप ज़ोर से बोलेंगे और अपनी कॉपी में लिखेंगे। अब अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चों के साथ साइमन सेज खेल खेलें, इससे बच्चों को विभिन्न वर्ब्स की पहचान करने में मदद मिलेगी। तो एक साइमन सेज करके जो है एक खेल होता है, इसमें जो वर्ब्स होती हैं बच्चे उनकी पहचान कर पाएंगे, ठीक है। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो कोरोना से बचने के लिए छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी सभी को बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।